हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel online chemistry में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने कार्बनिक कंपाउंड्स के I U P A C नामकरण किस प्रकार से किया जाए इसके बारे में अच्छे से पढ़ा था। आज भी हम I U P A C का लेक्चर नंबर सेवन पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हम एल्किल हैलाइड्स है ना, are x, इनका I U P A C नामकरण करेंगे, है ना। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, आपको बड़ा मज़ा आने वाला है। आप alkyl halide का I U P A C नामकरण अच्छे से सीख जाएंगे। सबसे पहले तो हम एल्किल हैलाइड का मतलब समझ लेते हैं, यानी कि are x का मतलब क्या होता है। Are x का मतलब क्या होता है, चलिए, एक्स का मतलब तो होता है हेलोजन, है ना। एक्स का मतलब होता है हेलोजन, और हेलोजन यानी कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है। इन चार में से कोई सा भी एक एलिमेंट हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं एक्स की जगह। तो आर का मतलब होता है कोई भी कार्बन चेन, है ना, आर यानी कि कोई भी कार्बन चेन, और एक्स का मतलब होता है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, यानी कि हेलोजन्स। जो ग्रुप नंबर सेवनटीन में जो एलिमेंट आते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सभी हेलोजन्स कहलाते हैं, ठीक है। तो आर का मतलब कोई भी कार्बन चेन और एक्स का मतलब हेलोजन होता है, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए फर्स्ट एग्जांपल मैं आपके लिए यहाँ पर लिख रहा हूँ सी सी एल, ये एग्जांपल लिखा, फर्स्ट एग्जांपल आपके लिए लिखा सी सी एल। अब इस कार्बन की वैलेंसी अगर कंप्लीट करें तो यहाँ पर हो जाएंगे तीन हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये बन जाएगा C H three C L. इसका I U P A C नाम भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन साथ साथ में जो इसका कॉमन नेम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अधिकतर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम इसका कॉमन नेम ज़्यादा यूज़ करते हैं, है ना। चलिए इसका कॉमन नेम भी बताऊंगा और I U P A C नाम भी बताऊंगा, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक। चलिए इसका जो I U P A C name है, सबसे पहले तो हम I U P A C पढ़ रहे हैं तो I U P A C name सबसे पहले बता देता हूं मैं, उसके बाद आपको कॉमन नेम बताऊंगा। चलिए I U P A C name, ये तो कार्बन चेन है हमारी, है ना, एक ही कार्बन है पर फिर भी कार्बन चेन ही मानते हैं। तो ये कार्बन चेन हो गई और ये सब्सटीट्यूएंट हो गया क्लोरो, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, पहले हम क्या लिखते हैं क्लोरो, है ना, तो ये हो गया क्लोरो, और एक कार्बन के लिए मैथ, सिंगल बॉन्ड ही है मतलब, तो एन हो जाएगा, है ना, कोई दूसरा कार्बन तो है नहीं तो उसके साथ बॉन्ड बनाएगा, तो सिंगल बॉन्ड ही मानेंगे हम। तो क्लोरोमेथेन इसका I U P A C नाम हो जाएगा। अब इसके अगर कॉमन नेम की बात करें, कॉमन नेम यहाँ पर ब्रैकेट में लिख रहा हूं मैं, कॉमन नेम में क्या होता है कि ये क्या है सी एच थ्री, तो सी एच थ्री को हम क्या कहते हैं, देखिए सी एच फोर क्या होता है मेथेन, और मेथेन में से एक हाइड्रोजन अगर हमने कम करा तो ये बन जाएगा सी एच थ्री, यानी कि क्या हो जाएगा मेथिल, इल सफिक्स लग जाएगा, एल्किल बन जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या है सी एच थ्री है, तो इसका नाम हो जाएगा मेथिल और सी एल को क्लोरो नहीं लिखेंगे, कॉमन नेम में क्लोराइड ही लिखा जाएगा, ठीक है, क्लोराइड, मेथिल क्लोराइड इसका कॉमन नेम हो गया और I U P A C name हो गया क्लोरोमेथेन। ये सब्स्टिट्यूएंट तो क्लोरो है ना, I U P A C में क्लोरो लिखेंगे जबकि कॉमन नेम में क्लोराइड लिखेंगे, इसका पूरा नाम लिखेंगे क्लोराइड लिखेंगे, ठीक है। समझ में आ गया सभी को फर्स्ट एग्जाम्पल। चलिए सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं। अब इसका I U P A C नाम लिखना है, हाइड्रोजन ऐड कर दीजिए। यहाँ पर कितने हाइड्रोजन ऐड होंगे, तीन, यहाँ पर कितने होंगे, दो, है ना, C C H three C H two I. अब इसका I U P A C नाम पहले बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। चलिए ये मेन कार्बन चेन हो गई हमारी और ये सब्स्टिट्यूएंट हो गया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आई को क्या लिखेंगे, आयोडाइड लिखेंगे या आयोडो लिखेंगे, क्योंकि I U P A C naming हम यहाँ पर कर रहे हैं अभी फिलहाल में, तो यहाँ पर हम लिखेंगे आयोडो, ठीक है। तो इसका I U P A C नाम हो जाएगा आयोडो, और दो कार्बन के लिए एथ, और सिंगल बॉन्ड है दोनों में, तो यहाँ पर हो जाएगा एथेन। ये इसका I U P A C नाम हो गया आयोडो एथेन। अगर इसके कॉमन नेम की बात की जाए तो पहले ये वाला पार्ट लिखते हैं हम, है ना, C H three C H two यानी कि ethyl, C two H five है ये, एथेन में से एक हाइड्रोजन कम करा, सी टू एच सिक्स में से एक हाइड्रोजन कम करा एथिल, तो यहाँ ये हो जाएगा एथिल, आई का मतलब हो जाएगा आयोडाइड, तो ये इसका I U P A C नाम हो गया, सॉरी कॉमन नेम हो गया एथिल आयोडाइड। सभी को क्लियर हो गए दोनों ही एग्जाम्पल अच्छे से। चलिए अब थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं हम, सी सी एल थ्री। चलिए इसका I U P A C नाम और कॉमन नेम हमें लिखना है। सबसे पहले हाइड्रोजन ऐड कर लेते हैं। कितने हाइड्रोजन ऐड होंगे, एक हाइड्रोजन ऐड होगा। क्यों? क्योंकि तीन क्लोरीन तो इस कार्बन से पहले ही जुड़े हुए हैं। इसकी जो स्ट्रक्चर है वो ऐसी होती है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ। एक हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ा हुआ है और तीन क्लोरीन, तो एक क्लोरीन, दूसरा क्लोरीन और तीसरा क्लोरीन। हो गई कार्बन की वैलेंसी कंप्लीट, एक दो तीन चार, है ना। इसलिए सिर्फ एक ही हाइड्रोजन हमें यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब इसका I U P A C नाम लिख लेते हैं पहले और फिर कॉमन नेम। ये तो कार्बन चेन हो गई हमारी और ये सब्स्टिट्यूएंट हो गया। कितने क्लोरो हैं, तीन क्लोरो हैं, तो तीन के लिए क्या लिखेंगे, ट्राई क्लोरो, ट्राई क्लोरो, एक कार्बन है तो एक कार्बन के लिए मैथ एन, मेथेन, है ना। सिंगल बॉन्ड ही मानेंगे इसको क्योंकि दो कार्बन तो है नहीं, इसलिए सिंगल बॉन्ड। तो इसका नाम हो गया ट्राइक्लोरोमेथेन। तीन क्लोरीन है तो ट्राइक्लोरो, एक कार्बन है तो मेथेन। अब इसका कॉमन नेम देख लेते हैं हम कि इसका कॉमन नेम क्या होगा। पहले तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि H के बाद में जब भी C आता है तो उसके लिए लिखेंगे हम कॉमन नेम में फार्म। चलिए इसका कॉमन नेम लिख लेते हैं। तीन क्लोरो है तो तीन क्लोरो के लिए हम हमें इस तीन को शो करने की ज़रूरत नहीं है कॉमन नेमिंग में। हम यहाँ पर सिर्फ इतना लिखेंगे क्लोरो, और H के बाद में C है, जस्ट H के बाद में जस्ट C है तो उसके लिए फार्म लिखते हैं हम। तो यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा क्लोरोफॉर्म। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये कंपाउंड आपके लिए, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इसके बेस पे, है ना। इसकी लैब मेथड, केमिकल जो रिएक्शन होती है, किस प्रकार से इसको बनाया जाता है लैब में, और इसका जो डायग्राम होता है वो किस प्रकार से होता है, ये सभी इसके बेस पे क्वेश्चन बनते हैं आपकी केमिस्ट्री में। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। इसका जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ C H C L three, यहाँ पर लिखा है C H C L three, ठीक है, C H C L three, ये इसका फॉर्मूला होता है क्लोरोफॉर्म का। चलिए ये एग्जाम्पल समझ में आ गया आपको। फोर्थ वाला करते हैं, last example C I three, ये भी इसी के जैसा है और उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि क्लोरोफॉर्म है, ठीक है। चलिए इसकी स्ट्रक्चर इस प्रकार से होती है। कार्बन की वैलेंसी कंप्लीट करने के लिए एक हाइड्रोजन यहाँ पर ऐड हो जाता है। इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होती है, तीन आयोडीन इस कार्बन के तीन तरफ तो ये हो जाते हैं और इसकी वैलेंसी कंप्लीट करने के लिए एक हाइड्रोजन यहाँ पर ऐड हो जाता है, बिल्कुल इसी के जैसा है, ठीक है। चलिए I U P A C name लिखते हैं इसका। तो यहाँ पर कितने आयोडीन हैं, तीन आयोडीन है, तो क्या लिखेंगे, ट्राई आयोडो, ट्राई आयोडो और एक कार्बन है तो एक कार्बन के लिए मैथ सिंगल बॉन्ड एन, इसका I U P A C नाम हो जाएगा ट्राई आयोडोमेथेन। क्लियर हो गया सभी को, ट्राई आयोडोमेथेन इसका I U P A C नाम। कॉमन नेम की बात करें तो देखिए तीन आयोडीन है, लेकिन इस फिर से इस तीन को शो करने की जरूरत नहीं है हमें कॉमन नेमिंग में। तो यहाँ पर हम लिखेंगे आयोडो, जैसे क्लोरो लिखा था, तीन क्लोरो थे तो तीन को लिखा था या नहीं लिखा था, नहीं लिखा था हमने, है ना, क्लोरोफॉर्म, सिर्फ क्लोरो लिखा था। यहाँ पर तीन आयोडीन है तो यहाँ पर सिर्फ आयोडो लिखेंगे, ट्राई आयोडो नहीं लिखेंगे। तो यहाँ पर यह हो जाएगा आयोडो और H के बाद में जस्ट बाद में C है तो उसके लिए हम लिखते हैं फार्म, तो इसका नाम हो जाएगा आयोडोफॉर्म। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला कंपाउंड भी आपके लिए, है ना, क्योंकि इसकी भी लैब मेथड बनाने की जो विधि है वो गुण भी आते हैं, इसके उपयोग भी आते हैं, इसके भी गुण और उपयोग आते हैं और इसके भी आते हैं, ठीक है। तो लैब मेथड, गुण और उपयोग और डायग्राम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इस, इन दोनों के बेस पे क्वेश्चन डेफिनेटली आने वाला है आपकी एग्जाम में, तो ध्यान दीजिएगा, ओके।
चलिए, तो चारों ही एग्जाम्पल आपको I think अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में इसे शेयर कीजिएगा, और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं और वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन भी आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। ओके, अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।